आज मैं आपके समने बात करूँगा न्यूट्रिंग के फाइदे मेल डॉग में कैस्ट्रेशन क्यों कराना चाहिए उसके फाइदे और उसके नुकसान ट्रॉस और कॉंस बोथ इन केस अफ मेल डॉट्रेशन रेड्यूस एग्रेशन कम हो जाएगा अकर आपका डॉग काफी गुसा करता है काटने वाला है तो कैस्ट्रेशन या न्यूट्रिंग एडवेसिबल है कि क्या होता है कि बॉडी में मेल हर्मौन्स काफी सबसाइट कर जाते हैं 2-3 महिने के अंदर के बाद मेल हर्मौन्स काफी कम जाते हैं जिससे मेल में जो उड्टेशन है काफी बार डॉग के स्क्रोटम में इंफेक्शन हो जाता है डॉग उसको लिख करता रहता है और एक साइकल बन जाता है और इसको ठीक होने में सम्टी महीने लग जाते हैं तो अगर आपने केस्टेशन करा लिया तो यह प्रॉलम कभी नहीं होगी और बार बार आपको एंटिबाटिक वर्ण से बच जाएंगे तीसरा फायदा है प्रोस्टेमेगली की प्रॉलम या प्रोस्टेट कैंसर की प्रॉलम जली आप देखोगे हर मेल डॉग में एक एज के बाद प्रोस्टेमेगली की प्रॉलम आती ही आती है जनरली या प्रोस्टेट कैंसर की प्रॉलम बहुत डॉग में देखा गया है अग लाप पेरियनल एरिया में छोटे-चोटे ग्रोथ हो जाते हैं डॉक्स में जो काफी पेंफुल भी होते हैं और अन्हाइजेनिक भी होते हैं हमेशा मैगट सोने का डर बना रहता है न्यूट्रिंग के बाद ये प्रॉल्लम भी काफी हद तक डॉग में स्वाल हो जाती है तिसरा बिहेबरल इशू मेल डॉग में क्या है कि अगर बगल में स्ट्रीट डॉग या कोई बीचेज हीट पे आ रही है तो उनके स्मेल से एक काफी अग्रेसिव हो जाते हैं घर से भा तो ये प्रॉलम भी सॉल्फ होगी छठा बहुत साय डॉग्स को मास्टरबेशन के आदत होती है वो तक्या पकर लेते हैं आप कुछ और सामान पकर के या कभी-कभी किसी का पैर पकर के भी हम्प करते हैं इस बीकॉज ऑफ और सेक्सुल हार्मोन इस तो अगर आपने देखी कर सकता है दूसरसा प्रॉलम सम्टैम अंग एज में न्युट्रिंग कर आया तो वोन डेफ्लाप्में पर एसर असर पर आज चो सारा कॉमा का इशु आ सकता है, बस एक थोड़े से नुक्सान है, बट एट एनी टाइम, नुट्रिंग का फाइदा नुक्सान से बहुत जादा है, तो इसको नुट्रिंग करवा ले, एक चीज और, घर में यहां वहां बात्रून करना बहुत साइडॉक्स के भी एज में बता देता हूँ, आपको जनरली छे महीने के बाद नुट्रिंग कभी भी करवा सकते हैं, लार्ज बीट में यह देखा गया है, अगर आप 12 महीने के बाद नुट्रिंग कराएं, तो उसका फाइदा ज्यादा होता है, बट नुट्रिंग का कोई मैक्समम एज लिम झाल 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